नमस्कार दोस्तों, KVS ACADEMY में आपका बहुत बहुत स्वागत है। डेली Current Affairs की क्लास में Current Affairs से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं और उनसे रिलेटेड जो भी तथ्य हैं उनको हम एमसीक्यू के माध्यम से पढ़ेंगे। और अगर इसका आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में हमारे Telegram group का लिंक है, वहाँ जाकर आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो साथियों, पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में ब्रह्मोस एरोस्पेस का नया प्रमुख नियुक्त किया गया है। आपके ऑप्शन है एस सोमनाथ, अनिल कुमार शर्मा, डॉक्टर जयतीर्थ राघवेंद्र जोशी और डॉक्टर समीर वी कामत। तो साथियों, इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। आइए एक बार इनके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल प्रणाली के निर्माणकर्ता संगठन, ये हमारा संगठन है एरो-, ब्रह्मोस एरोस्पेस, तो इसका प्रमुख नियुक्त इनको किया गया है। और भारत के मिसाइल कार्यक्रम जैसे कि विशेषकर पृथ्वी और अग्नि जो मिसाइल प्रणाली है उनमें इनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। एक और जानने लायक बात यह है कि जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसका निर्माण एक जॉइंट जॉइंट वेंचर के रूप में हो रहा है, वो भारत और रशिया के बीच में, और इसको हम एक्सपोर्ट भी करते हैं अदर कंट्रीज़ में। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों, किसे राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थान का निदेशक नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन हैं अशोक चंद्रा, विनोद कुमार, डॉक्टर जय भट्टाचार्य और नीतीश कुमार। तो साथियों, बताना चाहूँगा इसका सही उत्तर है option C doctor Jay Bhattacharya. Doctor Jay Bhattacharya Trump ने इन्हें नियुक्त किया है। तो ये भारतवंशी फिजिशियन और इकोनॉमिस्ट हैं और इनको नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ एनआईएच के डायरेक्टर बनाने का फैसला लिया गया है। एनआईएच एक इंस्टीट्यूट है, ठीक है। और जय भट्टाचार्य को पूरे देश के प्रमुख मेडिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट की जिम्मेदारी होगी। उसके अंदर इनको 27 जो इंस्टीट्यूट हैं उनकी देखरेख करनी होगी। और ये जो संस्थान होता है जिसका मैंने आपको नाम बताया एनआईएच, इसका काम क्या होता है कि कोई भी महामारी आ गई है, लाइक कोई पेंडेमिक आ गया है, तो उससे रिलेटेड जो भी वैक्सीन बनाना या जो नई नई दवाएँ होती हैं, नई नई जो बीमारियाँ होती है, तो उसके लिए जो नई दवाएँ विकसित करना है वो इस संस्था का काम होता है एनआईएच का। तो उसका प्रमुख मतलब उसका निदेशक इनको नियुक्त किया गया है, किसको? डॉक्टर जय भट्टाचार्य को। आशा करता हूँ कि आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राष्ट्रीय अभियान बाल विवाह मुक्त को हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने लॉन्च किया? आपके ऑप्शन है पीयूष गोयल, निर्मला सीतारमण, अन्नपूर्णा देवी, गिरिराज सिंह। साथ ही उसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अन्नपूर्णा देवी जी। इन्होंने इसको लॉन्च किया है। ये केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं और इसको नई दिल्ली में लॉन्च किया गया है। और ये अभियान का जो डेडलाइन है वो 2047 तक रखा है, जो कि हमारा एक विकसित भारत विकसित भारत का डेडलाइन हमने रखी है। इसके साथ ही इसका एक पोर्टल भी लॉन्च किया है और इस पोर्टल में जो भी बाल विवाह से रिलेटेड रिलेटेड जो भी कार्यक्रम्स हैं, जो भी इवेंट्स हैं, उसकी सारी इन्फॉर्मेशन से कैसे हम उसको मुक्त करेंगे, क्या-क्या हमारे पैरामीटर्स हैं, वो सारी डिस्कशन, सारे वी कैन से सारी डिटेल्स वहाँ पे अवेलेबल है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल ने कहाँ राष्ट्रीय समुद्री खोज और बचाव का अभ्यास किया है? आपके ऑप्शन है कोलकाता, मुंबई, कोची केरल और लेह। तो साथियों इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी कोची केरल। आइए इसके बारे में देख लेते हैं। तो ये जो अभ्यास था ये दो दिन तक चला। राष्ट्रीय समुद्री खोज और बचाव का ये ग्यारहवां संस्करण भी था और इसका जो उद्घाटन है और हमारे रक्षा सचिव राजेश कुमार सिंह जी ने किया है। साथ ही में इसमें भारतीय तटरक्षक आईसीजी के महानिदेशक एस परमेश जी भी शामिल थे। इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है कि ग्यारहवें संस्करण का उद्घाटन किसने किया और कौन-कौन उसमें शामिल था, तो ये नाम आपको याद रखना चाहिए, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं। आइए आगे चलते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य में नई कुटीर और ग्रामीण उद्योग नीति का अनावरण किया गया है? आपके ऑप्शन है मध्य प्रदेश, गुजरात, आंध्रा, आंध्र प्रदेश और कोलकाता। तो साथियों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी गुजरात। गुजरात के गांधीनगर में इसका अनावरण किया है। आइए एक बार इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो मंत्री बलवंत सिंह राजपूत के द्वारा गांधीनगर में 26 नवंबर को इसका अनावरण किया गया है, ठीक है। और मंत्री ने यह भी कहा है कि नई कुटीर जो नीति है 2024 की, ये पाँच वर्षों तक लागू रहेगी, मतलब पाँच वर्षों तक इस पे काम चलता रहेगा। और इसका उद्देश्य भी जान लेते हैं। इसका उद्देश्य है कि एक आत्मनिर्भर कुटीर उद्योग क्षेत्र विकसित करना, कारीगरों के लिए एक स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के दरवाजे खोलना। एक सिंगल लाइन में बोलूं तो हमने क्या किया है कि जो हमारे कुटीर उद्योग हैं उनको हम कैसे उनका एनहांस कर सकें, उनका बिजनेस कैसे हम उनको आगे बढ़ा सकें। क्योंकि क्या होता है कि उनके प्रोडक्ट्स बन तो जाते हैं बट वो मार्केट में सेल नहीं हो पाते हैं। तो एक ऐसा हम इन्वायरमेंट, एक ऐसी नीति लेके आए ताकि वो स्थानीय लोग भी उसको परचेज कर सकें और अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों में भी हम उनको बेचने का कुछ ना कुछ बंदोबस्त करें। आशा करता हूँ कि आपको ये सब समझ में आ रहा होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन है कि दुनिया भर में लाल ग्रह दिवस, रेड प्लेनेट डे 2024 मनाया जाता है, तो वो किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए 28 नवंबर, ऑप्शन बी 20 नवंबर, ऑप्शन सी है 15 नवंबर और ऑप्शन डी है 29 नवंबर। साथियों इसका उत्तर देने का प्रयास करें।
साथियों, इसका सही उत्तर है ऑप्शन है 28 नवंबर। आइए इसके बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं। तो नासा द्वारा एक मिशन लॉन्च किया गया था जिसका नाम था मेरीनर फोर। मेरीनर फोर नासा ने 28 नवंबर उन्नीस को लॉन्च किया था, ठीक है। और ये कहाँ लॉन्च किया था? मंगल ग्रह को, और मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है, इसीलिए इसको रेड प्लेनेट डे कहते हैं, ठीक है। और ये मंगल ग्रह के पास ही इसने सफल उड़ान भरी थी, इसीलिए इसका नाम इससे रिलेटेड रखा गया है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं, इसको आप याद रखिएगा कि कौन से दिन में और कौन से ईयर में नासा ने इसको लॉन्च किया था और इस मिशन का नाम क्या था, और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बनते रहते हैं। आइए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों कि नेटवर्क रेडिनेस इंडेक्स 2024 में भारत की रैंक क्या है? आपके ऑप्शन है 60, 49, 45 और 33। सो साथियों बताना चाहूँगा इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है 49। आइए एक बार इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। और एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि लास्ट ईयर जो था 2023 में जो हमारी रैंक थी वो 60 थी, और इस साल हमने बहुत इंप्रूवमेंट किया और हमारी रैंक 49 हो गई है। और ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। उपलब्धि इसलिए है क्योंकि कहीं ना कहीं हमने हमारी पॉलिसीज़ में चेंजेस किए हैं, उसी के कारण इसकी रिजल्ट आया और इंडेक्स ने हमारी रैंक ऊपर की है। तो इसका काम क्या होता है एक बार चर्चा कर लेते हैं। N I R N R I जो अर्थव्यवस्था उनको आर्थिक विकास और तकनीकी नवाचार जैसी तैयारी के आधार पर रैंक करता है। कहने का मतलब ये कि देश में आर्थिक विकास के लिए, अर्थव्यवस्था के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए और क्या-क्या नई तकनीकी लॉन्च की है ताकि हम उसमें आगे बढ़ सकें। तो उसमें हमने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, 60 से हम सीधे 49 पे आ गए और मैं आशा करता हूँ कि नेक्स्ट ईयर 2025 में हम और भी आगे जाएं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं साथियों। साथियों अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट के 12वें संस्करण का आयोजन कहाँ हुआ है? आपके ऑप्शन है सिक्किम, मेघालय, असम और कोलकाता। साथियों इसका सही उत्तर देने की कोशिश करें। साथियों इसका सही उत्तर आसाम है। आइए एक बार इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो जो अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट का संस्करण था ये बारहवां था और ये जो आयोजन हुआ था ये कहाँ हुआ था? असम में हुआ था। ये 26 से 29 नवंबर तक चला और ये असम में कांजीरंगा में हुआ था। कांजीरंगा में और क्या फेमस है वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएं, ठीक है। और ये कौन से मंत्रालय के द्वारा किया गया था? ये पर्यटन मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया गया था। ये वार्षिक कार्यक्रम है, मतलब हर साल ये होता है, ठीक है। इसका उद्देश्य जो हमारे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय जो दर्शक हैं जो उनके लिए पूर्वोत्तर क्षेत्रों के लिए पर्यटन क्षमता को उजागर करना है। कहने का मतलब ये है कि जो हमारे पूर्वांचल क्षेत्र है, वहाँ पे हम टूरिज़्म सेक्टर को कैसे बढ़ाएँ, उसलिए यह आयोजन वहाँ पे रखा है ताकि लोग वहाँ पे आएँ, वहाँ पे देखें कि वहाँ पे क्या क्या चीज़ घूमने के लायक है, कैसे हम वहाँ पे टूरिज़्म एक सेक्टर को डेवलप कर सकें। इससे रिलेटेड एक चीज़ और देख लेते हैं, सारे जो हमारे पूर्वांचल राज्य हैं उनके नाम एक बार देख लेते हैं। असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा और सिक्किम। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि कौन आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में विश्व के नंबर वन बॉलर बने हैं? आपके ऑप्शन है आर अश्विन, जसप्रीत बुमराह, कगिसो रबाडा और मोहम्मद सिराज। मैं आशा करता हूं कि इसका उत्तर आप सभी दें क्योंकि क्रिकेट से रिलेटेड है। तो साथियों बताना चाहूँगा इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, जस, जसप्रीत बुमराह। वो अभी हाल ही में टेस्ट रैंकिंग में विश्व के नंबर वन बॉलर बने। आइए उनके बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो जसप्रीत बुमराह ने जो अपना टेस्ट है, जो फर्स्ट टेस्ट खेला था, वो 6 जनवरी 2018 में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ खेला था। जो वनडे है वो उन्होंने पहला खेला था 23 जनवरी 2016 को और वो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला था। और टी ट्वेंटी उन्होंने 26 जनवरी 2016 में वो भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला था। काफ़ी अच्छी बॉलिंग ये करते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है, तो बिल्कुल आप याद रखें। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में आयोजित Las Vegas Grand Prix title किसने जीता? सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ये क्या होता है। ग्रांड प्रिक्स टाइटल ये उनको दिया जाता है जो फार्मूला, जो कार रेस होती है उसमें जो विनर होता है, ठीक है। तो आपके ऑप्शन है Max Verstappen, Lewis Hamilton, Fernando Alonso या इनमें से कोई नहीं। साथियों तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मैक्स वेरस्टेपन। आइए इनके बारे में थोड़ा सा चर्चा करते हैं। इन्होंने लगातार ये फोर्थ टाइम ये ड्राइवर ड्राइवर्स चैंपियनशिप का खिताब जीता है और इतिहास में ऐसे ये छठे ड्राइवर बन पाए हैं, क्योंकि इसके पहले भी पांच ऐसे ड्राइवर हैं जिन्होंने चार बार इस टाइटल को जीता है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं, बिल्कुल आप इसको याद रखें। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों कि हाल ही में कौन अंडर एट विश्व कैडेट शतरंज चैंपियनशिप बने हैं? आपके ऑप्शन हैं दिवित रेड्डी, जिमंगुओ, सात्विक स्वैन या इनमें से कोई नहीं। साथ ही उसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दिवित रेड्डी।
ये शतरंज के चैंपियन बने। आइए इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। मैंटेसिल वानो इटली 26 नवंबर को हैदराबाद के आठ साल के दिवित रेड्डी ने मंगलवार को अंडर एट विश्व कैडेट शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जीता है। कहाँ पर? इटली में, मैंटेसिल्वानो में। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? आपके ऑप्शन है कल्पना सोरेन, नीतीश कुमार, हेमंत सोरेन या संतोष कुमार गंगवार। ये बहुत सरल क्वेश्चन है और अभी काफ़ी न्यूज़ में भी था क्योंकि अभी हाल ही में इलेक्शन हुए हैं दो स्टेट के, महाराष्ट्र में और झारखंड में। ठीक है, तो महाराष्ट्र में तो बीजेपी की गवर्नमेंट बन रही है एनडीए की। तो यहाँ पे आपको बताना है कि झारखंड में किसने मुख्यमंत्री की शपथ ली है। तो आपका ऑप्शन है, सही ऑप्शन है ऑप्शन थ्री हेमंत सोरेन ने। इनके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो ये चौथी बार झारखंड के सीएम के तौर पर शपथ ली है। ठीक है, और सोरेन की पार्टी ने हाल ही में संपन्न हुए विधानसभा चुनाव में शानदार जीत प्राप्त की है और हेमंत सोरेन राज्य की बरहेट सीट से विधायक चुने गए थे और पहली बार ये 2013 में राज्य के मुख्यमंत्री बने। इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकते हैं इन्होंने पहली बार कब मुख्यमंत्री बने, ये कहाँ से लड़ते हैं चुनाव, ठीक है, और ये कितनी बार सीएम के तौर पर शपथ ले चुके हैं। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन है कि भारत के पहले ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल स्टेशन का उद्घाटन कहाँ किया गया है? आपके ऑप्शन है जयपुर, शिमला, गुवाहाटी और लेह। साथियों आपके आंसर का मैं वेट कर रहा हूँ, आप कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दें। साथियों इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, लेह में इसका उद्घाटन किया गया है। आइए एक बार इसके बारे में चर्चा करते हैं कि भारत के पहले ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल स्टेशन का उद्घाटन लेह और लद्दाख में किया है। ये पहला ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल स्टेशन है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर बनेंगे। यहाँ पे कितनी ग्रीन हाइड्रोजन का उत्पादन हो रहा है? 80 किलोग्राम का, वो भी पर डे। यह सेंटर पाँच हाइड्रोजन ईंधन सेल बसों को बिजली देगा। और इसका निर्माण किसने किया? अमारा राजा, अमारा राजा इंफ्रा और ने एनटीपीसी लिमिटेड के लिए किया है। एक प्राइवेट कंपनी है, इसने गवर्नमेंट के लिए काम करके ये किया है। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और ये अंतिम प्रश्न भी होगा साथियों। हाल ही में सैयद मोदी इंटरनेशनल 2024 बैडमिंटन टूर्नामेंट कहाँ शुरू हुआ है? आपके ऑप्शन हैं जयपुर, भोपाल, लखनऊ और लेह। तो साथियों इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी लखनऊ।
लखनऊ में ये टूर्नामेंट शुरू हुआ है, सैयद मोदी इंटरनेशनल 2024 टूर्नामेंट। आइए थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं। टूर्नामेंट का आयोजन 26 नवंबर से 1 दिसंबर तक लखनऊ में होगा। ओके, और सैयद मोदी इंटरनेशनल 2024 एक बी डब्ल्यू एफ तीन सौवा टूर्नामेंट है। आशा करता हूँ कि आपको ये सब समझ में आ रहा होगा। इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे और भी वो आगे भी हम डिस्कस करते रहेंगे। ठीक है, तो साथियों कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताइएगा कि आज की क्लास कैसे लगी और क्या-क्या हम कर सकते हैं। तो कल इसी टाइम फिर मिलेंगे। कल के Current Affairs से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन हैं उनको हम डिस्कस करेंगे, उनसे रिलेटेड जो भी तथ्य होंगे उनको भी डिस्कस करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो बिल्कुल इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.